सबसे ज़्यादा कन्फ्यूज़न रहता है कि भाई हम फोर वी लें या टू वी लें, बट इससे भी ज़्यादा कन्फ्यूज़न वाली चीज़ ये है कि फोर वी में भी आपको वाइट कलर देखने के लिए नहीं मिलता है, केवल और केवल स्पेशल एडिशन में वाइट कलर देखने के लिए मिलता है। तो आज मैं आप लोगों के लिए मतलब दोनों बाइकें फोर वी और टू वी के वाइट कलर लेकर के आया हूँ। और इसमें जो रेड वाली आप देख रहे हैं, फोर वी जो आप देख रहे हैं वो है भाई स्पेशल एडिशन और ये है टू वी आपकी। तो इन दोनों में आपको क्या क्या डिफरेंसेस देखने के लिए मिलते हैं, कितना पैसों में डिफरेंस है और आपको कौन सी बाइक लेनी चाहिए, तो वो सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो फिर चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं हम इसके डिज़ाइन, लुक और बिल्ड क्वालिटी की। तो सबसे पहले अगर मैं बताना चाहूँ कि इसका डिज़ाइन और लुक है वो अपनी अपनी चॉइस है, लेकिन इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है ना भाई वो बिल्कुल भी चेंज नहीं है, दोनों की सेम है। कुछ भी ऐसा नहीं है कि आपको एक बाइक के अंदर प्रीमियम देखने के लिए मिलता है, मतलब क्वालिटी की बात कर रहा हूँ मैं, और एक के अंदर आपको बेकार क्वालिटी मिलती है। दोनों A to Z same quality के साथ आती हैं। इवन इसमें जो बटन्स भी है ना, टर्न इंडिकेटर वगैरह, वो सब आपको same to same as it is वही देखने के लिए मिलते हैं, कोई भी चेंजेस आपको यहाँ देखने के लिए नहीं मिलते हैं। और अब सबसे पहले बात करता हूँ मैं इसके फ्रंट डिज़ाइन की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बाइक नेक्ड है और एक बाइक जो है वो इसमें आपको वाइज़र वगैरह देखने के लिए मिलता है छोटा मोटा। तो ये अपनी पर्सनल चॉइस है। वैसे मेरे को जो ज़्यादा स्पोर्टी है वो तो स्पेशल एडिशन लगती है फोर वी, लेकिन जो एक मतलब ऐसा लुक है ना कि फैमिलियर सा है, किसी के ऊपर भी सूट करती है, तो वो बाइक आपकी नॉर्मल टू वी लगती है। बाकी मैं एक बार आपको इसका हेडलाइट ऑन करके दिखाता हूँ कि दोनों बाइकों की जो L E D D R L वो आपको किस तरह से देखने के लिए मिलती है। तो देखिए टू वी के अंदर तो आपको सेम जैसे मतलब पहले आती थी वैसा ही आपको देखने के लिए मिलता है, बट बीच में एल ई डी ऐड कर दी गई है। वहीं अगर हम फोर वी की बात करें तो इसके डिज़ाइन में पहले से काफ़ी ज़्यादा चेंजेस करे गए हैं। आप यहाँ पर नज़र डाल सकते हैं कि पहले इसमें साइड में ऊपर की तरफ आता था गंदा सा लुक, बट अभी इसे यहाँ पर काफ़ी अच्छे से बाइक के साथ मैच किया गया है। आप यहाँ पर इसके L E D D R L देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा विजिबल है और मतलब बहुत दूर से दिखाई दे जाती है। और यहाँ पर आपको वही इसका बीस्ट वाला डिज़ाइन देखने के लिए मिलता है जो पहले देखने को मिलता था, बट इसे थोड़ा सा और ज़्यादा शार्प कर दिया गया है जिससे कि इसमें एजेस वगैरह अच्छे से दिखाई देते हैं। तो ऐसा कुछ आपको यहाँ पर फिर जो सामने का डिज़ाइन है वो देखने के लिए मिलता है। नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो इसके सस्पेंशन वगैरह सब ए टू जेड आपको दोनों बाइकों में सेम देखने के लिए मिलते हैं। चाहे आप इधर देख लीजिए चाहे इधर देख लीजिए, सेम मोटाई वगैरह मेरे को तो ऐसे सच कोई भी डिफरेंस देखने के लिए नहीं मिला। और एक चीज़ यहाँ पर जो मेरे को ये समझ में नहीं आई, इस चीज़ का क्या पर्पज़ है आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरे को अभी तक इसका यूज़ नहीं समझ में आया कि एक्चुअल में इसका क्या यूज़ है और ये कैसे काम करता है। तो आप वो अगर आपको पता हो तो आप वो बता देना कमेंट में। बाकी इसमें भी आपको 17 इंचेस के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं और इस बाइक में भी आपको 17 इंचेस के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं। दोनों बाइकों में आपको सुपर मोटो एबीएस मिलता है और इसमें कुछ ऐसा सिंगल चैनल डुअल चैनल जो है वो मेंशन नहीं है, तो आप इसे समझ सकते हैं सिंगल चैनल एबीएस।
जो कि एक अच्छी बेहतरीन ग्रिप और क्वालिटी के साथ आपको यहाँ प्रोवाइड किया जाता है। इसके अलावा फोर वी मॉडल्स के अंदर आपको कुछ यहाँ पर यूनिक तरीके का कूलिंग सिस्टम देखने के लिए मिलता है, जो इंजन के मोबिल ऑयल को यहाँ पर लेकर के आता है और हवा के द्वारा ठंडा होता है। बट यहाँ पर आपको जो टू we है उसमें नॉर्मल वाला एयर कूल इंजन देखने के लिए मिलता है और फोर वी के अंदर ऐसा नहीं है कोई भी ऑयल वगैरह पड़ता है, कोई ऑयल यहाँ पर नहीं पड़ता है। और दोनों बाइकों में आपको जो है B S six compiled engine देखने के लिए मिलता है, वही फेज़ टू वाला। और हॉर्न भी आपको यहाँ देखने के लिए मिलते हैं डबल, चाहे आप कोई सा भी अपाचे का मॉडल लें, और ये सारी चीज़ें आपको बाइक के साथ ही देखने के लिए मिलती हैं। और एक बार मैं आपको इसके हॉर्न की आवाज़ सुनवाता हूँ कि आपको कैसी देखने के लिए मिलती है दोनों बाइकों में। वैसे तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बट फोर वी के अंदर थोड़ा सा लाउड आपको आवाज़ देखने के लिए मिलती है और इसमें थोड़ी सी कम आवाज़ आपको यहाँ फील होती है। इसके अलावा मैं आपको एक और यूनिक चीज़ दिखाता हूँ जो आपकी फोर वी स्पेशल एडिशन में अलग से मिलती है। आप यहाँ पर देखेंगे जो फ्यूल टैंक ओपन करने की लिड है वो सेंटर में है और क्वालिटी में इस बाइक में भी कोई change नहीं है, जैसे टू we है इसमें भी कोई change नहीं है और फोर वी में भी कोई change नहीं है। बट फोर वी के अंदर ये आप देख सकते हैं रेड पट्टी सेंटर में है, ऐसा उसमें भी है, लेकिन इसमें जो फ्यूल लिड है वो थोड़ा सा साइड में है, तो वो थोड़ा सा आंखों को अजीब सा लगता है। और यहाँ पर आपको रेस का जो है फ्लैग देखने के लिए मिलता है, जैसे रेस ट्रैक वगैरह पे होते हैं। और ये फेक वेंट्स आपको देखने के लिए मिलते हैं जो कि प्लास्टिक के हैं, बट मुझे नहीं लगता ये वर्किंग है, केवल लुक को एनहांस करने के लिए बनाए गए हैं। और सबसे बुरी चीज़ ये है कि दोनों बाइकों में आपको किक देखने के लिए नहीं मिलती है। और मेरा ऐसा मानना है कि 160 सीसी सेगमेंट की गाड़ियों में आपको किक नहीं हटानी चाहिए, क्योंकि भाई वो एक नॉर्मल बंदा ही खरीदता है, ऐसा बहुत ज़्यादा हाई फाई नहीं होता। बहुत कई बार ऐसा होता है बैटरी ख़राब हो जाती है तो हम नहीं चाहते हम change करवाएं, तो ऐसे ही काम चलाते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको क्या है, किक देखने के लिए नहीं मिलती है। और दोनों बाइकों में आपको तीन तीन मोड देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है, मतलब रेन, अर्बन, स्पोर्ट्स, ये तीनों मोड आपको देखने के लिए मिलते हैं। इंजन भी आपको सेम मिलता है 160 सीसी का। लेकिन मैं इसके जो है ना पावर फिगर्स वगैरह आपको नहीं बता रहा हूँ, केवल एक चीज़ कहना चाहूँगा कि इस सेगमेंट के अंदर 160 सीसी में इस पैसों के अंदर, मतलब जो इसका प्राइस है उसमें भाई आपको इससे ज़्यादा पावरफुल मशीन कोई देखने के लिए नहीं मिलती है। 160 सीसी में केवल जो इससे ज़्यादा पावरफुल है वो है एम टी वन फाइव और यामा आर वन फाइव. इसके अलावा कोई भी बाइक इसके टक्कर की नहीं है, मतलब जो इसमें पावर आपको मिलती है ना उसके कंपैरिजन के अंदर। लेकिन इन दोनों के अंदर भी आपको जो फोर वी है वो टू वी से थोड़ा ज़्यादा तेज़ देखने के लिए मिलती है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ इसके अगले change की तरफ, तो भाई वो है इसका सस्पेंशन। कि इसका जो सस्पेंशन है, अगर आप यहाँ पर टू वी के अंदर देखते हैं तो आपको दो सस्पेंशन देखने के लिए मिलते हैं और ये एडजस्टेबल हैं, जिन्हें नॉर्मल से मतलब आसानी से बंदा एडजस्ट कर सकता है घुमा उमा के थोड़ा बहुत टूल के साथ। लेकिन जो फोर वी है इसके अंदर आपको मोनो सस्पेंशन देखने के लिए मिलता है और इसे आप आसानी से जो है एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। Silencer आपको एक छेद वाला मिलता है और यहाँ पर आपको थोड़ा सा गोल देखने के लिए मिलता है, इसमें भी आपको एक छेद वाला ही Silencer देखने के लिए मिलता है।
अब मैं बात करता हूँ इसके एक और चेंज की, वो है इसका रियर टायर। जो फोर वी है इसके अंदर आपको थोड़ा चौड़ा टायर देखने के लिए मिलता है, आप यहाँ देख सकते हैं। और ये जो टायर है ये भाई आपको रेडियल देखने के लिए मिलता है। वहीं टू वी के अंदर आपको 120 mm का टायर देखने के लिए मिलता है, वो भी टॉप मॉडल में। नॉर्मल वेरिएंट में आपको 110 mm का ही टायर देखने के लिए मिलता है और यहाँ पर आपको 130 mm का टायर देखने के लिए मिलता है। और इसमें जो कलर है स्पेशल एडिशन वो आपको रेड देखने के लिए मिलता है और वहीं पर नॉर्मल आपको बाकी सारे वेरिएंट में ब्लैक देखने के लिए मिलता है। सीट की कुशनिंग भी जो है बाइक की काफ़ी अच्छी है, फिट एंड फिनिश भी बहुत अच्छी है। वहीं अगर मैं आपको फोर वी का दिखाऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी भी जो सीट्स हैं वो काफ़ी अच्छी हैं, बट मुझे ऐसा लगता है कि फोर वी की थोड़ी सी ज़्यादा बेहतर इससे कुशनिंग आपको देखने के लिए मिलती है। और दोनों बाइकों में आपको फाइव गियर्स मिलते हैं, वो मैं आपको बता ही चुका हूँ। तो यहाँ पर आपका कोई भी डिफरेंस देखने के लिए नहीं मिलता है। तो इस तरह से आपको साइड का लुक मिलता है। तो इन मतलब इस सेगमेंट की मोस्टली सारी बाइकों में आपको पाँच गियर ही देखने के लिए मिलते हैं। और किक स्टार्ट मैं बता ही चुका हूँ, इसमें आपको नहीं मिलता है। फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो लगभग बारह लीटर है, दोनों बाइकों में कोई भी डिफरेंस नहीं है। मीटर की बात करते हैं, अब यहाँ पर अगर मैं मीटर की बात करूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं ये जो है ये टॉप मॉडल से थोड़ा एक मॉडल नीचे का वेरिएंट है टू we में, इसलिए आपको सिंपल मिला है। लेकिन जब आप थोड़ा सा अगर इसका टॉप मॉडल लेते हैं तो आपको इसी तरीके का जो मीटर है वो देखने के लिए मिलेगा टू we के अंदर, यानी आपको कुछ एक फीचर एक्स्ट्रा मिलेंगे, वो मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या मिलेंगे। जैसे आपको यहाँ पर गियर इंडिकेटर देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है, मतलब कि आपकी बाइक कौन से गियर में है। और Bluetooth कनेक्टिविटी आपको मिल जाएगी जिससे आप जीपीएस नेविगेशन वगैरह थोड़ा बहुत कंट्रोल कर सकते हैं। और ऐसे आपको एवरेज स्पीड और एवरेज फ्यूल इकोनॉमी वो सब आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाएगा। मोड्स आपको दोनों बाइकों में देखने के लिए मिलते हैं, स्पोर्ट्स, रेन, अर्बन। और अगर आपको बेहतरीन performance चाहिए तो आप स्पोर्ट्स मोड चूज़ करके रखिए, अगर आपको माइलेज अच्छा चाहिए तो आप अर्बन, और अगर आपको ग्रिप अच्छी चाहिए तो आप रेन मोड चूज़ कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि रेन मोड में आपकी जो ब्रेकिंग की एफिशिएंसी है वो सबसे ज़्यादा बेहतरीन आपको फील होगी, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। बाकी इसके अलावा स्पेशल एडिशन में ये एडजस्टेबल लीवर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि इस टू we में देखने के लिए नहीं मिलते हैं, चाहे आप इसका एकदम टॉप मॉडल ले लो तभी आपको ये देखने के लिए नहीं मिलेगा। और दोनों बाइकों के अगर मैं बटन्स की बात करूं तो आप फील करेंगे कि इन दोनों के जो बटन्स हैं हैंडल बार में, उनमें कोई भी डिफरेंस आपको यहाँ देखने के लिए नहीं मिलता है। Same to same as it is वैसे ही आपको देखने के लिए मिलते हैं। अब मैं आपको इसकी आवाज़ सुनवाता हूँ।
माफ़ी चाहूँगा भाई, मुझे लगता है इस बाइक के अंदर फ्यूल नहीं है, इस वजह से ये स्टार्ट नहीं हो रही है। शायद डालना भूल गया हूँ क्योंकि काफ़ी सारे बाइक के रिव्यू करे थे इस चक्कर में। तो दोनों बाइकों की आवाज़ में फोर वी की जो आवाज़ है वो थोड़ी सी ज़्यादा सॉलिड आती है, ज़्यादा बेसी आती है, मतलब बहुत ज़्यादा हैवी लगती है। तो ऐसी कुछ आपको यहाँ इसकी आवाज़ देखने के लिए मिलती है। और अब मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि ये जो आपकी है फोर वी, इसके अंदर आपको वन थर्टी एम एम का टायर देखने के लिए मिलता है। वहीं टू वी के अंदर आपको जो है वो नॉर्मल वन ट्वेंटी एम एम का टायर देखने के लिए मिलता है टॉप मॉडल में, और वन वन टेन एम एम का टायर देखने के लिए मिलता है बेस मॉडल में। और ये है इसकी टेल लाइट, कंप्लीट आपको एलईडी देखने के लिए अलग से ही दिख जाती है। लेकिन टू वी की आपको जो टेल लाइट है वो भाई बहुत ज़्यादा सेक्सी मिलती है। आप यहाँ देख सकते हैं कितनी ज़्यादा खूबसूरत लगती है देखने में। तो भाई टू वी इस चीज़ में विनर है, नो डाउट, ठीक है। और इतने ही सारे इसमें लगभग जो फीचर्स और चेंजेस थे वो सब मैंने आपको बता दिए हैं। इसके अलावा अगर मैं प्राइस की बात करूं तो देखिए फोर वी स्पेशल एडिशन का जो प्राइस है वो एक लाख बत्तीस हज़ार रुपये है एक्स शोरूम, और इसमें बीस पच्चीस हज़ार रुपये आप और ऐड कर दीजिए तो आपका जो है वो नॉर्मल वाला रो ऑन रोड प्राइस निकल के आ जाएगा। हो सकता है तीस हज़ार तक आपको ऐड करना पड़े, लगभग एक लाख साठ या पैंसठ सत्तर हज़ार तक की ये ऑन रोड पड़ती है। वहीं जो टू वी है वो हमारी टॉप मॉडल आपको देखने के लिए मिलता है एक लाख छब्बीस हज़ार रुपये का, और नॉर्मल वेरिएंट आपको देखने के लिए मिलता है एक लाख बाईस हज़ार, एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास का। तो इस तरह से आपको इसमें प्राइस देखने के लिए मिलता है, ठीक है। और अब हम बात करते हैं कि आपको कौन सी बाइक लेनी चाहिए। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको फोर वी लेनी है तो आप जाइए स्पेशल एडिशन के ऊपर, लेकिन अगर आप फोर वी और टू वी में कन्फ्यूज़न में हैं तो भाई आपको लेनी है टू वी. एक्चुअली ऐसा नहीं है कि फोर वी बेकार है, फोर वी भी अच्छी है, बट फोर वी से ऊपर मैं टू वी को रखना चाहूँगा, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। तो आप लोग चाहें तो फोर वी ले सकते हैं, कोई भी बाइक दोनों में से बुरी नहीं है। इसके अलावा अगर कन्फ्यूज़न में है आपकी आपको फोर वी स्पेशल एडिशन और फोर वी नॉर्मल एडिशन में लेना है तो भाई वीडियो में मतलब ऑलरेडी जो है वो अपलोड कर चुका हूँ, आप मेरे चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। और स्पेशल एडिशन की एक अलग से भी वीडियो मैं अपने चैनल पर डाल चुका हूं, तो आप वो भी देख सकते हैं। तो वीडियो में इतना ही था, बाकी कोई डाउट हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।